हे गाइस तो चलिए आज बनाते हैं सॉफ्ट और नरम मुलायम मेथी के थेपले। तो उसके लिए एक कप गेहूँ के आटे में हमने दो चम्मच यहाँ पे डाला है बेसन, आधी कप यहाँ पे डाला है मेथी के पत्ते काट के रखे हुए हैं, आधी छोटी चम्मच हल्दी, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च डाली, आधी छोटी चम्मच Kasoori Methi, फिर आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच से भी थोड़ा सा कम हमने यहाँ पे डाला है जीरा। जीरा का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है यहाँ पे, इसको इस तरीके से ग्रेट करके डाल देंगे। और एक छोटी चम्मच यहाँ पे चीनी डाल दीजिए और दो छोटी चम्मच डाला है सफ़ेद तिल और एक बड़ी चम्मच जो है दही, फिर थोड़ा सा ऑयल और नमक। तो ये सारी चीज़ें जो हमने इसके अंदर डाल दी, इसको आप अच्छे से मिक्स कर दीजिए। मैं सारे Ingredients डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेंशन कर दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। और उसके बाद ना इसको अच्छे से हम मसल लेंगे। तो इस तरीके से गाइस अगर आप मेथी के थेपले बनाएंगे ना तो आपके जो थेपले हैं बिल्कुल सॉफ्ट और नरम बनेंगे, बिल्कुल बिल्कुल गुजराती स्टाइल के। फिर क्या करना है कि थोड़ा सा पानी लेते हुए इसका एक सॉफ्ट सा हम डो रेडी करेंगे। और इस तरीके से जब आपका डो रेडी हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, इसके ऊपर हल्का सा ऑयल लगा देंगे और 15 से 20 मिनट इस डो को रेस्ट करने के लिए देंगे। तो हल्का सा मैंने ऑयल लगा दिया, उसको अच्छे से लगा देंगे ऊपर से और लगा देती हूँ ढक्कन। और 15-20 मिनट के बाद हम इसको दोबारा मसलेंगे। तो 15-20 मिनट हो चुके हैं और जो डो है वो अच्छे से रेस्ट कर चुका है। और अब हम इसे एक बार और मसल लेंगे और बस अब बारी आती है इनको बेलने की। तो हम क्या करेंगे, छोटा-छोटा सा इसका पोर्शन लेंगे। जो मेथी का, जो थेपले का जो आटा होता है ना, वो नॉर्मल रोटी के आटे से थोड़ा सा सॉफ्ट गूंदिए, हल्का सा पानी ज़्यादा लगेगा इसमें। और उसके बाद इसके छोटे-छोटे पेड़े लेके, सूखा आटा लेके इस पर लगा के हमें इसके जो रोटी है उस तरीके से बेल लेना है इसको। तो मैंने इस तरीके से लगा लिया और अब इसे हम पतला पतला बेल लेंगे। बिल्कुल इसमें कोई एक्स्ट्रा तेल वगैरह भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस सूखा आटा लगाइए और इस तरीके से पतला सा इसको बेल लेना है। तो बाकी के थेपले भी आप इस तरीके से बना के रेडी कर लीजिए ताकि फिर एक साथ सेकने में आसानी रहेगी। तो जितना आटा हमने लिया है उससे आपके 10 से 12 थेपले आराम से बन जाएंगे। और इसके क्या करना है, पकाते समय इसको पहले तो दो बार उलट पलट के पका लेंगे, फिर उसके ऊपर लगाएंगे हम यहाँ पे ऑयल। और जब ऑयल लगाएंगे ना, इसको हम ज़्यादा प्रेस नहीं करेंगे, सिर्फ ऐसे ही पकाएंगे, क्योंकि ज़्यादा प्रेस करने से क्या होगा कि थेपले जो है वो हमारे कड़कड़े हो जाएंगे, थोड़े से हार्ड हो जाएंगे। तो यहाँ पे क्या करना है, बस ऑयल लगाना है, अलट पलट के तीन चार बार पलटना है। और जब इस पे से स्पॉट्स जैसे आ जाएँ गोल्डन, तो तब तक हमें इसे पकाना है। तो बाकी के थेपले भी आप इस तरीके से सेक सकते हैं। और बस उसके बाद जब थेपले रेडी हो जाएं, जब ये ठंड को हल्का सा ठंडा करिए और उसके बाद इसको पैक कर दीजिए। चाहे तो आप इसको उसी समय खा लीजिए या फिर अगर आप Travel कर रहे हैं कहीं तो आप इस तरीके से इनको स्टोर करके ले जा सकते हैं। तो होप गाइस इस बार आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस मेथी के थेपले को ज़रूर ट्राई कीजिए।
और हर रोज़ बने रहिए मेरे साथ ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। Till then thank you for watching. और सर्व किसके साथ करेंगे? अचार चटनी या किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं।